हाल ही में फोर्ब्स द्वारा दुनिया के दस सबसे ज्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की लिस्ट जारी किये जाने के बाद अब इसने सिर्फ बॉलिवुड के दस सबसे ज्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं और अभिनेत्रियों की लिस्ट जारी की है फैंट्स के लिए खुशी की ख़वर यह है कि पिछली लिस्ट की ही तरह इस लिस्ट में भी बॉलिवुड के तीन खांस न जगह बनाई है लेकिन इस लिस्ट में और कौन कौन स्टार्स हैं और वे कितनी कमाई के साथ कौन सी जगह पर हैं आईए ये जानते हैं शारोख खान है इस साल शारोख खान की अब तक खुल दो फिल्मे रईस और जब हैरी मेट से जल रिलीज हुई है बॉलिवुड बिजनेस के मामले में आम और पर टॉप पर रहने वाले किंग खान 243 करोर की कमाई के साथ पहले पायदान पर है सलमान खान है इस साल सलमान खान की सिर्फ एक फिल्म क्यूब लाइट अब तक रिलीज हुई है और यह भी बॉक्स आफिस पर बुई तरह पिट गई बावजूद इसके 236 करोर की कमाई के साथ सलमान खान इस लिस्ट में दूसरे पायदान पर है अक्षे कुमार है साल भर में जितनी फिल्में अकी की आती है उतनी शायद ही किसी हिट हीरो की आती हो अक्षे की इस साल महजेaffe की फिल्म डॉयलेट इक प्रेम का था रिलीज हुए है जो की बॉक्स आफिस पर हिट भी साबित हुई 224 करोर रुपे के कलेक्ष के साथ अकी इस लिस्ट में तीसरी पोजीशन पर है आमिर खान है आमिर की पिछले साल रिलीज हुई फिल्म दंगल विदेशी बॉक्स ओफिस पर अभी भी जंडे गार्ड रही है लेकिन इस साल जारी की गई लिस्ट में उनका नाम चाओ थे स्थान पर है रितिक रोज नहतिहत्तर करोर के कलेक्षन के साथ रितिक रोशन इस लिस्ट में पाँचवे स्थान पर है इस साल रितिक की सिर्फ एक ही फिल्म रैईस बॉक्स ओफिस पर रिलीज हुई है रणवीर सिन है पदमावती स्टार रणवीर सिन की इस साल एक भी फिल्म रिलीज नहीं हुई है लेकिन आकड़ों की बात करें तो 64 करोड के आकड़े के साथ रणवीर इस लिस्ट में 6 मी पोजीशन पर है